Hello and welcome back friends, मैं हूं shreeshail और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल इट मैटर्स में। दोस्तों अब ज़रा यहाँ पे ध्यान दीजिए, आज मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ बिल्कुल इस तरीके से, ठीक है, और उसके बाद वो नीचे की तरफ गया और फिर ऊपर गया, ठीक है। बस इस पॉइंट को याद रखिए और देखिए कि हमने फ्राइडे इवनिंग को आज मंडे के लिए जो वीडियो बनाया था उसका एक क्लिप अभी मैं आपको दिखाता हूँ और उसमें मैंने जो कुछ भी बताया है वो देखिए और आपको समझ में आएगा कि इस चैनल पे आपको कितनी सटीक जानकारी मार्केट, कल के मार्केट की आज ही मिल जाती है। अगर आपको इस तरीके की सटीक जानकारी पहले से ही मिलती है तो आप ट्रेड के लिए तैयार रहते हो। दोस्तों ये जो मूव यहाँ से ऊपर तक मिला है वो 100 पॉइंट्स का है, लगभग यहाँ पे 70 टू 100 पॉइंट्स यहाँ पे मिले। अगर दोस्तों आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ इस चैनल को शेयर करें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम उस वीडियो की एक क्लिप को देखते हैं। और अगर मार्केट गैप डाउन होती है यहाँ पे तो आपको जैसे ही मार्केट गैप डाउन होगी थोड़ा सा नीचे जाएगी, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर यहाँ पे जाके आपको, यहाँ पे जाके आपको डिसाइड करेगी कि उसे ऊपर जाना है नीचे। अब देखिए दोस्तों ये सिर्फ मैंने मैप निकाले है कि इस तरह से हुआ, लाइंस बिल्कुल ऐसी आएगी ऐसा नहीं है, शायद ये जो ये, ये वाली लाइन जो है शायद ऐसा भी हो सकेगा, ऐसा हो गया, ऐसा ऐसा, और ये वाली लाइन बहुत ज़्यादा बड़ी हो सकती है, ऐसा कुछ भी हो सकता है इसमें। ये, ये जो रेंज है वो थोड़ी छोटी मोटी कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये सिर्फ एक साइकोलॉजी है, सिर्फ लाइंस है, बस इस, इस आकृति की तरह वहाँ पे बनेगा, ये मैं आपको यहाँ पे बोल रहा हूँ। देख लिया दोस्तों आपने यहाँ पे यही वीडियो देख लिया, तो अब मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ कि इसी साइकोलॉजी की मदद से आज मैंने ट्रेड किस तरीके से किया है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम पहले 15 मिनट में चलते हैं, वहाँ पे हमें पता चलेगा कि हमने किस तरीके से मूवमेंट को पकड़ा था, ठीक है। और साथ ही साथ हमारी bank nifty स्ट्रेटेजी जो है उसका भी मैंने यहाँ पे, अ, इस्तेमाल किया और उसके साथ ही मैंने यहाँ पे ट्रेड भी लिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये हमारा पहला 15 मिनट का कैंडल बना और ये, ये जो सब लाइंस खींची हुई है थोड़ा सा आपके लिए इसे आसान कर देता हूँ मैं यहाँ पे।
ये जो सारी की सारी लाइंस यहाँ पे जो खींची गई है वो सब हमने उस दिन के वीडियो के एनालिसिस में खींची थी, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये जो रेड कैंडल बना है वो पहला 15 मिनट का रेड कैंडल है, जो हमारे कल जो हमने रेजिस्टेंस निकाला था उसके नीचे गया था। तो जब भी हमारी साइकोलॉजी की Bank Nifty स्ट्रेटेजी के साइकोलॉजी के हिसाब से क्या है कि रेजिस्टेंस सॉरी सपोर्ट के नीचे गया था, सपोर्ट को जब भी हम जाते हैं तो हमें कॉल के लिए सोचना है, ठीक है। तो पुट के लिए बिल्कुल भी नहीं सोचना है, कॉल के लिए सोचना है। पुट के लिए सोचना होगा तो उसकी कुछ स्ट्रेटेजीज अलग है। उसके लिए अगर आपने Bank Nifty स्ट्रेटेजी का हमारा पूरा का पूरा सीरीज़ नहीं देखा है तो बिल्कुल वहाँ पे जाकर आप वो सीरीज़ देख लीजिए, बिल्कुल काम आएगा दोस्तों, हर रोज़ प्रॉफिट कमा सकोगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम यहाँ पे सोच रहे थे कि हमें कॉल के साइड को जाना है, ठीक है। अब हम कॉल के साइड को कब जाते हैं, जैसे ही ये फिफ्टीन मिनट का कैंडल ब्रेक करता है और अगर वहाँ पे कोई पुल बैक है उस पुल बैक को ब्रेक करता है। जो पुल बैक हमने यहाँ पे खींचा था वो यहाँ पे हमें पुल बैक भी यहाँ पे मिला है। और जैसे ही मैंने इसमें एंट्री की, पुल बैक को ब्रेक करने के बाद तुरंत यहाँ पे मैंने एंट्री की थी, आ, वो मेरी एंट्री थी 43,600 का कॉल मैंने बाय किया था, three hundred sixty, three hundred thirty two rupees पे बाय किया था और थ्री हंड्रेड फिफ्टी सेवन पे मैंने तुरंत उसे सेल करने के लिए भेज दिया। और वहाँ पे उसके बाद मैंने देखा तो जब मैंने देखा था वो तो लगभग फिफ्टी टू सिक्सटी पॉइंट अप जा चुका था, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जा चुका था। तो ये हमारी Bank Nifty की स्ट्रेटेजी है जिसमें हमें कॉन्फिडेंस आता है। अब इस स्ट्रेटेजी को मैं यहाँ पे आपको वन मिनट के चार्ट में जाके समझाऊंगा कि किस तरीके से हमने यहाँ पे पहले टाइम देखते हैं कि कितने बजे हुआ है, थे nine thirty to nine forty five के बीच में। चलो तो वहाँ पे आपको वन मिनट के चार्ट मैं सिखाता हूँ वन मिनट में हमारे स्ट्रेटेजी किस तरीके से काम कर ली। देखिए देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये जो ब्लू लाइन है वो हमारा हाई है, ये जो नीचे वाली ब्लू लाइन है वो हमारा लो है, फिर पहली कैंडल का फिफ्टीन मिनट के कैंडल का, और ये जो है हमारा सपोर्ट भी है यहाँ पे, आ, नहीं ये नीचे वाली लाइन है और सपोर्ट को ब्रेक किया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे नीचे हमारा जो लाइन है फिफ्टीन मिनट का, उसे टच करके जब मार्केट ऊपर गया तो हम जब तक इसका हाई ब्रेक और पुल बैक ब्रेक नहीं होता तब तक वेट किया हमने। और हमने जैसे ही पुल बैक को ब्रेक किया है, जैसे यहाँ पे पुल बैक को ब्रेक हुआ पुल बैक, तो पुल बैक को ब्रेक करते ही हमने इस कैंडल में एंट्री कर ली 942 के। तो उस वक्त Bank Nifty था forty three thousand five eighty, ठीक है। तो उसके बाद हम जब तक एंट्री करते थे तो वो फोर्टी थ्री थाउजेंड एटी था, forty three thousand six hundred भी हो गया। देखिए 80 से लेके कहाँ तक उसने हाई बनाया, forty two thousand six seventy two, मतलब 100 पॉइंट्स यहाँ पे आपको सिर्फ तीन मिनट में मिले दोस्तों।
तीन तो चार मिनट में यहाँ पे हंड्रेड पॉइंट तक ऊपर चला गया और यहाँ से फिर नीचे आके बाद में देखिए ऊपर कितने चला गया वो, ठीक है। तो इसमें आपको जो है ना, मैंने एक्चुअली जो कॉल लिया था वो इन द मनी कॉल था, उसमें जब मैंने एंट्री की थी उतना फास्ट वो ग्रो हो गया कि देखते ही देखते हुए मुझे वहाँ पे हमारे सिर्फ कॉल में फिफ्टी पॉइंट्स दिखाई दिए और यहाँ पे तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट आपको थ्री टू फोर मिनट में यहाँ पे बाइंग होती हुई दिखाई दी। आ, तो ये वन मिनट के चार्ट पे मैंने आपको यहाँ पे बताया है कि किस तरीके से ये काम करता है दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ फिफ्टीन मिनट पे और आपको यहाँ पे सारे ड्राइंग्स यहाँ पे निकाल देंगे और हम यहाँ पे देखेंगे कि कल bank Nifty में क्या हो सकता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहले तो हम सभी चीज़ों को निकाल लेते हैं और यहाँ पे लगा लेते हैं हमारा रेजिस्टेंस और सपोर्ट यहाँ पे निकालेंगे हम, ठीक है। देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस और ये हमारा सपोर्ट है, ठीक है। ये बन गया हमारा सपोर्ट, यहाँ पे सपोर्ट है, तो इसे ब्लू कर देते हैं। और हमारा जो रेजिस्टेंस बना है वो ये बिल्कुल स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो भी चलेगा। यहाँ पे कल जहाँ से मार्केट घूमा था उसे हम यहाँ पे एक्चुअली ये पुल बैक था कल का हमारा, पुल बैक भी कहेंगे उसे, ठीक है। और अब आ, आ, अब हम पुल बैक्स यहाँ पे निकालना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे पुल बैक्स उतने नहीं है, ठीक है। फिर भी यहाँ पे जहाँ जहाँ पे एक अंदाजे से पुल बैक निकालते हैं स्ट्रॉन्ग। अगर आज नहीं मिलता है दोस्तों पुल बैक आपको, तो आप पिछले पुल बैक्स और आज के पुल बैक्स का कॉम्बिनेशन करके एक अच्छा पुल बैक निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये एक अच्छा पुल बैक हो सकता है हमारे लिए, ये और ये कॉम्बिनेशन, दोनों कॉम्बिनेशन हमारे लिए अच्छे पुल बैक बनेंगे, ठीक है। तो पुल बैक को हम रेड करेंगे यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे भी एक अच्छा खासा पुल बैक हमें मिल जाता है क्योंकि यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ रिवर्ट हुआ था। और बाद में ये भी एक अच्छा पुल बैक हो सकता है क्योंकि यहाँ से मार्केट इस तरीके से नीचे की तरफ ही डायरेक्टली गया है, ठीक है। तो इसे भी हम एक पुल बैक, तो इस तरीके से कुछ पुल बैक्स हमें यहाँ पे मिले हैं। तो इसमें से जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पुल बैक है उसी को हम रखेंगे और उसी के हिसाब से ट्रेडिंग करेंगे दोस्तों। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस पुल बैक्स और यहाँ पे हमने ये निकाल लिया। तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल से forty three thousand eight hundred का ऊपर का, मतलब forty three thousand seven sixty का जो हमारा रेजिस्टेंस है वहाँ पे, और नीचे की लेवल जो है वो हमारे लिए है forty three thousand four hundred की। देखिए दोस्तों, कल अगर forty three thousand eight hundred को ब्रेक कर देता है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा बाइंग की रैली वहाँ पे मिलने के चांसेस हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों मुझे कल बाइंग की रैली देखने के चांसेस नहीं दिखाई दे रहे हैं। आ, ऐसा नहीं है कि मुझे नहीं दिखाई दे रहे तो कल नहीं होंगे, हो भी सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी साइकोलॉजी बताऊंगा कि कल दोनों भी पोजीशंस आपको बताऊंगा मैं यहाँ पे। अगर मार्केट कहीं पे भी ओपन हो, ठीक है, इस लेवल पे भी ओपन हो, ठीक है, ऊपर भी ओपन हो या फिर नीचे भी ओपन हो, और अगर मार्केट यहाँ पे ओपन होके कहीं पे भी ओपन होके ऊपर की तरफ भागता है तो वो ऊपर की ज़्यादा रैली नहीं देगा, थोड़ा सा भागेगा और हमारी हर वक्त की कंडीशन के यहाँ तक आएगा या फिर यहाँ से नीचे आएगा, ठीक है, यहाँ पे स्टॉप करेगा। तो अब यहाँ से वो डिसाइड करेगा कि उसे जाना कहाँ है, ठीक है, ऊपर जाना है तो ऊपर जाएगा, यहाँ से नीचे जाना है तो नीचे जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे ज़्यादा सोचने वाली बात यह है कि आपको एंट्री कहाँ पे करनी होती है। तो जब भी मार्केट यहाँ से घूमती है, ठीक है, ऊपर जाके घूमती है और आपको यहाँ पे कुछ ऐसे सिग्नल्स देती है, जैसे कि यहाँ पे किस तरीके के सिग्नल देगी, ठीक है, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको कि ये किस तरीके के सिग्नल देगा। यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ से मार्केट घूमती है, इन तीनों पॉइंट में से कहीं से भी ऊपर चली जाएगी, ठीक है, इससे जाए, इससे जाए या फिर इससे जाए, इस तरीके से ऊपर चली गई। अब इसे नीचे आना है तो आपको एंट्री कहाँ पे करनी है, थोड़ा सा नीचे आएगा फिर ऊपर चला जाएगा। अब ये पुल बैक दिया है उसने, अगर इसे ब्रेक करता है तो आपको यहाँ पे ब्रेक करते ही एंट्री कर लेनी है, ठीक है, ये ब्रेक करते ही एंट्री कर लेनी है। और साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान में रखना है कि हमारे जो bank Nifty स्ट्रेटेजी के सारे क्राइटेरिया यहाँ पे फुलफिल हो रहे हैं या नहीं हो रहे, मतलब 15 मिनट के कैंडल के हाई लो का वहाँ पे कॉम्बिनेशन भी देखना है आपको, पुल बैक्स भी देखना है और इस तरह से आपको एंट्री लेनी है, यूँ ही नहीं लेनी है, ठीक है। तो ये वो नीचे के लिए आएगा, अगर ये तो पहली कंडीशन होगी कि नीचे आ, आ सकता है, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन, अगर bank Nifty ओपन होता है, कहीं पे भी ओपन हो, यहाँ पे ओपन हो, यहाँ पे ओपन हो और यहाँ पे ओपन हो, ठीक है, और अगर किसी भी सिचुएशन से वो नीचे की तरफ आता है, ठीक है, तो आपको तुरंत एंट्री नहीं लेनी है, वेट करना है उसको रिवर्स होने के लिए, वन मिनट के कैंडल चार्ट में से देखना है। अब यहाँ से ऊपर आना है तो वो इस तरीके से नहीं आएगा, थोड़ा सा ऊपर आएगा फिर नीचे आएगा। तो अब यहाँ पे जो पुल बैक बनाया है, अगर उस पुल बैक को वो तोड़ता है, ठीक है, तो आपको उसमें एंट्री लेनी है तुरंत, तो यहाँ से बढ़ेगा। लेकिन अगर इस पुल बैक को नहीं तोड़ता है, ठीक है, आप दोनों साइड पे मैं बताता हूँ, अगर इस पुल बैक को नहीं तोड़ पाया वो, ठीक है, यहाँ पे आया, यहाँ पे आया और फिर दोबारा यहाँ से नीचे आता है, तो आप वहीं पे समझ जाइए कि यहाँ पे अब डाउन ट्रेंड शुरू हो गया, आपको इसी डाउन ट्रेंड में एंट्री लेनी है इस पुल बैक के नीचे, ठीक है, इस पुल बैक के नीचे आपको एंट्री लेनी है। तो सिचुएशंस देखिए, वहाँ कल जिस प्रकार के सिचुएशंस बनेंगे उस प्रकार का आप वहाँ पे डिसीजन लेंगे। देखिए ऐसा तो हो नहीं सकता कि आपको कोई भी बता दे कि ऐसा ही होने वाला है, ठीक है, ऐसा नहीं होता। ज़िंदगी में भी कोई भी सिचुएशन हो, परफेक्ट सिचुएशन नहीं होती, हमें दो साइड सोचना ही पड़ता है कि ऐसा हो तो ऐसा करना चाहिए और वैसा हो तो वैसा करना चाहिए। बिल्कुल यही होगा यहाँ पे। इन दोनों सिचुएशन को ध्यान में रखिए। जो भी आपको मैंने आज चार्ट निकाल के दिया है उन चार्ट को ध्यान से देखिए, उसे प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, और बाद में कल मार्केट में उस तरीके से पोजीशन लेनी है दोस्तों, ठीक है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए दोस्तों। और दोस्तों अगर आपको candlestick analysis का कोर्स करना है तो आप नीचे दी हुई डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ पे जो PLAYLIST रखी है वहाँ पे जाके हर एक वीडियो देख सकते हो। साथ ही साथ उसके साथ TECHNICAL ANALYSIS का भी कोर्स आपके लिए वहाँ पे मैंने रखा है दोस्तों। अगर आपको मुझे कांटेक्ट करना है तो आप वहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए इंस्टा के लिंक पे जा सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में भी अपना कमेंट छोड़ सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जल्द ही इस तरह के अच्छे वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you very much, bye bye दोस्तों।